इरान और उसके प्रोक्सी संगठन इसराइल को चारो तरफ से दहला रहे हैं। करीब दस लोग घायल हुए थे और एक इसराइली की मौत हो गई थी। और हानिया की मौत में कथित तौर पर इसराइल का हाथ होने के चलते। इरान इस ताक में है कि इसराइल पर कब वो एक भीशन हमला कर सके। जिससे उसे अधिक से अधिक नुकसान हो। और इसी कड़ी मे आयार जीसी के कमांडर चीफ मेजर जनरल हुसेन सलामी ने इसराइल को जल्द ही बदले की चेतावनी दी है। और उसके ठीक एक दिन बाद तेल अविव के रामला शहर में एक बड़ा हमला हुआ है। धरसल यहां एक सड़क किनारे पारकिंग में खड़ी एक कार में ब्ला हुए है। पुलिस अब इस पूरे मामले की जाच कर रही है कि आखिर इस धमाके के पीछे किस का हाथ है। वही धमाके को लेकर इसराइल की एमर्जेंसी मेडिकल सर्विस के मेगन डेविड आडम का कहना है कि एक स्टोर के करीब और रिहाइशी इमारत के किनारे खड़ी का में धमाका हुआ है। हाला कि इस धमाके को लेकर पुलिस पास ही में बसे अरब नेबर हुड में रहने वाले लोगों पर शक जता रही है क्योंकि रामला तैल अविव के पूर में स्थित है और यहां मिली जुली आबादी रहती है। यहां यहूदियों के साथ अरब लोग भी रहते हैं। लेकिन इस सब के बीच इसराइल की मुश्किले कम नहीं हो रही है। वो इसलिए क्योंकि हाल ही में खबर आई थी कि इरान एक नई बेलिस्टिक मिसाइल का परीशन कर रहा है। जिसकी रेंज 700 किलो मीटर तक है। और वो इसका इस्तेमाल इसराइल प इसरामिक रेविलुशनरी गार्ड कॉप्स के कमांडर इनचीफ मेजर जनरल हुसेन सलामी ने फिर से इसराइल को ललका रहा है। उन्होंने कहा कि इसराइल जल्द ही इरान के बदले का स्वाध जरूर चखेगा। सलामी ने अपने बयान में कहा कि आज हम गाजा के लोगो इसराइल जल्द ही अपनी दुष्टता का बदला देखेगा। इसका बदला लेंगे। जाएल टेखेगा। झाल यु़ झाल झाल